नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित। एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel study with triple A में। तो दोस्तों, जो आज का हमारा लेक्चर है वो बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाला है, क्योंकि आज हम बात करेंगे FSSAI के बारे में, जो हम food safety and standard act 2006 के बारे में अभी बात कर रहे हैं। तो जो उसका लेक्चर है वो टू है मेरा आज, और उसमें जो चैप्टर नंबर टू है वो है FSSAI। तो आज का लेक्चर जो है हमारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। यहाँ पर आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने का मिलेगा। तो चलिए बने रहिए, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस लेकर आया हूं आपके लिए। मैं उम्मीद करता हूं आप इन क्वेश्चंस का आंसर मुझे देंगे कमेंट्स में। तो जितने भी लोग हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ इसका, अगर आप Food Safety Officer की तैयारी कर रहे हैं तो आप इतने क्वेश्चंस का आंसर तो ज़रूर दीजिएगा, और उसके बाद में मैं क्लियर करूंगा कि ये इसके बारे में जो डिटेल है वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो मुझे कमेंट करके आंसर ज़रूर बताइएगा। तो पहला मेरा क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो FSSAI यानी कि food safety and standard authority of India है, उसके जो चेयरपर्सन है वो कौन है, और उसके करंट में जो प्रेजेंट में सीईओ हैं यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, और food commissioner of your state. ध्यान रहे, जो फूड कमिश्नर होता है वो स्टेट में होता है, पर स्टेट में एक फूड कमिश्नर ऑफिसर होता ही होता है। तो डेजिग्नेटेड ऑफिसर उसके बाद आता है आपकी सिटी जो है वो उसका डेजिग्नेटेड ऑफिसर कौन है, ये भी मुझे कमेंट करके बताइए। उसके बाद में फूड सेफ्टी ऑफिसर जो है वो आपके एरिया का कौन है, तो आप मुझे इनके आंसर ज़रूर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आपने हमारे YouTube channel study with triple A को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके बाद अगर आप मेरे वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं अगर कुछ पूछना चाहते हैं। इसके साथ ही साथ आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे कि FSSAI है उसका इस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ, FSSAI कब आया, बहुत पहले से चला आ रहा है या अभी जल्दी आया, तो इन सब बारे में बात करेंगे। तो जो हमारा Food Safety Act था 2006 वाला, उसी पे सारी चीज़ें बेस्ड हैं। आज हमारे इंडिया में चाहे स्टेट में फूड सेफ्टी हो ऑफिसर हो, चाहे वो सेंट्रल का Food Safety Officer हो, सभी जो Food Safety Act है हमारा 2006 का, उसी को फॉलो करके चलते हैं। सब उसी पे बेस है, वो बेसिक स्ट्रक्चर है एक तरीके से, उसके ऊपर ही सारी चीज़ें टिकी हुई हैं। तो फूड से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं सब उसी पे बेस्ड हैं। तो जो Food Safety Act है हमारा, उसमें क्या लिखा हुआ, उसमें लिखा हुआ था कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, वो एक नोटिफिकेशन जारी करेगी और उसके थ्रू वो इस्टेब्लिशमेंट करेगी एक बॉडी का। जो उस बॉडी को इस्टेब्लिशमेंट करेगी उस बॉडी का क्या नाम होगा, उसका नाम होगा FSSAI।
ये नाम पहले से डिसाइडेड था, उस एक्ट में लिखा हुआ था। उसके बाद ये भी लिखा था उस एक्ट में जो उसका हेड ऑफिस होगा वो दिल्ली में होगा, न्यू दिल्ली में इसका हेड ऑफिस है। उसके बाद में अगर बात करें उसमें ये भी लिखा था जो फूड अथॉरिटी यानी कि FSSAI वो चाहे तो अदर अलग अलग जगह पे ऑफिसेस अपने ओपन कर सकती है। तो आज के टाइम पे इंडिया में छः ऑफिसेस हैं। ये हमारा हेड ऑफिस न्यू दिल्ली में है, उसके बाद दिल्ली में एक ऑफिस है और कोचीन और चेन्नई, ये दोनों साउथ इंडिया में। अगर साउथ इंडिया की बात करें तो कोचीन और चेन्नई में इसके दो ऑफिसेस हैं। अगर हम इंडिया के ईस्ट रीजन की बात करें, अगर हम इंडिया के ईस्ट रीजन की बात करें तो कोलकाता है। अगर हम इंडिया के वेस्ट रीजन की बात करें तो मुंबई हो गया। और अगर हम नॉर्थ ईस्ट रीजन की बात करें यानी कि असम में गुवाहाटी में FSSAI का ऑफिस है। दोस्तों आप जैसा कि जानते हैं इंडिया एक बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिटी वाला कंट्री है। इंडिया में बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, सबसे ज़्यादा लैंग्वेज को लेकर यहाँ पे ट्वेंटी से भी ज़्यादा लैंग्वेजेस हैं। तो इतनी सारी लैंग्वेजेस की वजह से एक कंट्री को यूनाइटेड करना इतना आसान नहीं है कि एक यूनिफॉर्मिटी के साथ में लॉ, किसी लॉ को इम्प्लीमेंट करना इतना आसान नहीं होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे उनके लैंग्वेज के बेसिस पे, मतलब रीजंस के हिसाब से कुछ ऑफिसेस ओपन किए गए जिससे हम अच्छे से एक फूड पे एक कंट्रोल बना सके और FSSAI सबको लेकर आगे बढ़ सके स्टेट्स को। तो उसके बाद में जो FSSAI है वो इस्टेब्लिश हुआ 2008 में, यानी कि 2006 में आया हमारा एक्ट और 2008 यानी कि दो साल बाद में FSSAI का गठन हुआ। उसके बाद में FSSAI जो है ministry of health and family welfare के अंडर में आता है और इसमें FSSAI को जो एक्ट है उसमें विशेष रूप से एक ऑर्डर दिए गए थे, ऑफिशियल ऑर्डर, कि वो क्या करेगा, laying down science based standard. उसका बेसिक काम यही होगा, मेन वर्क यही होगा, वो एक साइंस बेस्ड जो स्टैंडर्ड है फूड का उसको निर्धारित करेगा, उसका ये बेसिक वर्क होगा एक। उसके साथ ही साथ वो रेगुलेट करेगा क्या मैन्युफैक्चरिंग, स्टोरेज, डिस्ट्रीब्यूशन और सेल एंड ये भी इंश्योर करेगा कि जो अवेलेबिलिटी है फूड की वो कंज्यूमर को सेफ फूड और होलसम फूड मिले, यानी कि फूड जो है वो सुरक्षित भी होना चाहिए, इसके साथ में पौष्टिक भी होना चाहिए। उसके साथ में जैसे चेयरपर्सन, ये क्वेश्चंस हैं, आप इनका आंसर मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। उसके बाद में चेयरपर्सन की बात करें और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की बात करें, दोनों में बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि कौन सबसे ऊपर है। तो मैं आपको एक एग्जांपल लेके बताता हूँ। जैसे कि हमारे कंट्री में एक है प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति, एक है प्राइम मिनिस्टर। तो आपने देखा होगा कि जैसे प्रेसिडेंट है वो हेड ऑफ द कंट्री है। अगर हम बोलें कि हमारे कंट्री का हेड कौन है तो वो प्रेसिडेंट होगा, और अगर हम बोलें कि हमारे गवर्नमेंट का हेड कौन है तो वो है प्राइम मिनिस्टर। जैसा कि आप देखते हैं जो बड़ी-बड़ी चीज़ों को अगर अप्रूवल देना होता है या फिर किसी एक्ट पे साइन करना होता है, तब वो जाके एक्ट बनता है, किसी बिल पे साइन होता है, तो वो सारी पावर्स किसके पास हैं? वो है प्रेसिडेंट के पास, यानी राष्ट्रपति के पास। और प्राइम मिनिस्टर, जब भी आप देखते हैं कि कंट्री में अगर वॉर की सिचुएशन हो, अगर कंट्री में इमरजेंसी लगती है, ये बड़ी-बड़ी जो सिचुएशंस अगर आती हैं, अगर कोई भी घटना घटित होती है, कोई इंटरनल या फिर एक्सटर्नल कोई भी घटना अगर होती है, तो प्राइम मिनिस्टर पिक्चर में आ जाते हैं। यानी कि सारी की सारी पावर प्राइम मिनिस्टर के पास में है। अगर, अगर हम अपनी जो तीनों सेनाएं हैं, आर्म फोर्स की अगर बात करें, तो वो भी प्राइम मिनिस्टर के कंट्रोल में रहती हैं। तो एक तरीके से वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर को बहुत ज़्यादा पावर दी गई है। इसी तरीके से सेम यहाँ पे जो चेयरपर्सन है वो FSSAI है, एक अथॉरिटी है। उस अथॉरिटी का जो चेयरमैन है यानी कि प्रेसिडेंट है, अध्यक्ष है, वो चेयरपर्सन होता है। अगर हम एग्जीक्यूटिव बॉडी की बात करें जो एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे काम करेगी, यानी प्रशासनिक लेवल पे जो काम करेगी, वो जितनी भी चीज़ें हैं जैसे फूड कमिश्नर हो गया या फिर डेजिग्नेटेड ऑफिसर हो गया या फूड सेफ्टी ऑफिसर हो गया, उन सबको कौन हेड करेगा? वो हेड करेगा CEO. CEO of the FSSAI। ये एक आईएएस ऑफिसर होता है, एक सीनियर आईएएस ऑफिसर होता है जो कि कैबिनेट सेक्रेटरी भी होता है। दूसरे नंबर पे आता है फूड कमिश्नर, जो स्टेट होता है, वो फूड कमिश्नर जो होता है वो स्टेट में ही होता है। फूड कमिश्नर क्या करेगा, डेजिग्नेटेड ऑफिसर को गाइडलाइन देगा, उसके बेसिस पे वो काम करेगा। और डेजिग्नेटेड ऑफिसर क्या करेगा, फूड सेफ्टी ऑफिसर को गाइडलाइंस प्रोवाइड करेगा, जिसके आधार पे वो काम करेगा। तो यहाँ पे फूड कमिश्नर कभी-कभी फूड सेफ्टी ऑफिसर को डायरेक्टली गाइडलाइंस दे सकता है। बेसिकली फूड कमिश्नर जो है वो स्टेट में होता है, तो स्टेट का हेड की अगर बात करें तो फूड कमिश्नर है। पर्टिकुलर सिटी की अगर बात करें तो डेजिग्नेटेड ऑफिसर है। उस सिटी के अंदर कई फूड सेफ्टी ऑफिसर्स हो सकते हैं, उनको कौन हेड करेगा, उनको करेगा डेजिग्नेटेड ऑफिसर। तो आप समझ गए होंगे कि एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, एग्जीक्यूटिव के बाद फूड कमिश्नर, फूड कमिश्नर के बाद में डेजिग्नेटेड ऑफिसर, उसके बाद में फूड सेफ्टी ऑफिसर, ये हायरार्की चलती रहती है। तो आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कौन किसके बाद आता है। तो आई होप आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा। उसके बाद चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। तो आप देख पा रहे हैं जो पहला पॉइंट है वो है major role of the FSSAI। FSSAI का रोल क्या है, तो जैसा कि पीछे भी बता चुका हूँ, इसका मेजर रोल है रेगुलेट करना और मॉनिटर करना किसको, manufacturing, processing, distribution, sale and import of food. Import की बात करें तो अगर बाहर से कोई फूड आ रहा है, पहले उस फूड को ये इंश्योर करना होता है, भेजने वाला है, कहीं से भी फूड आ रहा है, कि वो फूड सेफ़ है या नहीं है, वो हमारी कंट्री और हमारे कंज्यूमर्स के लिए अनसेफ तो नहीं है। ये अथॉरिटी होती है FSSAI को कि वो रेगुलेट और मॉनिटर कर सकता है चीज़ों को। उसके साथ में FSSAI का एक काम ये भी है कि चीज़ों को स्पेसिफाइंग लिमिटेड लिमिट करना, यानी कि एक तरीके से करना, जैसे कि फूड एडिटिव्स और कंटामिनेंट्स और पेस्टिसाइड्स, ये सब फूड में कितनी कितनी मात्रा में अवेलेबल होंगे इन सबको। इसके साथ ही साथ आप देख सकते हैं जैसे कि लेबलिंग को लेकर एक स्टैंडर्ड का निर्धारण करना और चीज़ें जैसे क्लेम हो गया, इन सबको लेकर जो चीज़ें हैं उनका बेसिक एक स्टैंडर्ड कैसे फॉर्म होगा, ये सब चीज़ें FSSAI के अंडर में आती हैं। ये मेजर रोल है FSSAI का। इसके साथ ही साथ prescribing the procedure and the enforcement of the quality in relation to the any import article of the India, यानी कि प्रेस्क्राइबिंग द प्रोसीजर, ये भी आदेश देता है प्रोसीजर को लेकर के, यानी कि कैसे इसका इन्फोर्समेंट होगा क्वालिटी कंट्रोल को लेकर के, विद द रिलेशन ऑफ, यानी कि स्पेशली उस रिलेशन में कि जो फूड हमारे इंडिया में जो इंपोर्ट होकर के आ रहा है उसको लेकर के कैसे उसका क्वालिटी कंट्रोल होगा, कैसे, ये भी आदेश जो है ये FSSAI देता है किसको, जो भी इसके नीचे जो वर्किंग एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ होती हैं उनको। उसके बाद में और एक काम क्या है, सैम्पलिंग को लेकर, एनालाइजिंग को लेकर, एक्सचेंज, इन सब को लेकर ये गाइडलाइंस जारी करता है, ठीक है। इसके साथ ही साथ ये क्रिएट करता है information network across the India, जिससे और इसका एक मेजर वर्क ये है, ये ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराता है उन पर्सन्स के लिए जो बिज़नेस में इन्वॉल्व हैं या फिर वो इन फ्यूचर बिजनेस में इन्वॉल्व होना चाह रहे हैं फूड से रिलेटेड किसी बिजनेस में, तो उनको एक प्रॉपर एक ट्रेनिंग प्रोवाइड कराना जिससे वो एक बेटर फूड प्रोडक्शन भी अच्छा करें और लोगों के लिए एक अच्छे से अच्छे फूड को ध्यान में रखकर मैन्युफैक्चर करें, जिससे लोगों को एक बेटर क्वालिटी का और सेफ फूड विद न्यूट्रिएंट्स और होलसम फूड मिल सके। इसके साथ ही साथ प्रमोट करना general awareness about the food safety and food standard and promoting coordination of the work on the food standard, एक कोऑर्डिनेशन बना के रखना। जैसा कि आप देख पा-, देख रहे हैं, लोग अवेयरनेस फैलाने के लिए बहुत सारे ऑफिसेस खोले गए हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे, अदर अदर स्टेट्स में, स्टेट्स के बाद में, ए, सिटी में, तो बहुत सारे एक तरीके से FSSAI का काम यही है कि लोगों के अंदर लोगों को जोड़ना, कनेक्ट करना और अवेयरनेस लेके आना कि फूड को लेकर के क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। उसके बाद में अगर बात करें FSSAI जो वर्क करता है उसके स्पेशल 11 डिविजन्स है, वो 11 डिविजन्स को लेके वर्क करता है। आप भी समझ सकते हैं कि इतनी बड़ी अथॉरिटी अकेले वर्क नहीं कर सकती है, उसको वर्क करने के लिए कुछ कमिटी, कुछ डिविजन्स चाहिए हो गए जिसको लेकर के वो वर्क करती है। तो सबसे पहला स्टैंडर्ड डिवीज़न है, उसके बाद में एक रेगुलेशन डिवीज़न है जो रेगुलेट करेगा चीज़ों को, regulatory compliance and surveillance division है, क्वालिटी एश्योरेंस है, ह्यूमन रिसोर्सेस है, उसके बाद में फाइनेंस डिवीज़न है, इंपोर्ट डिवीज़न है, रिस्क असेसमेंट डिवीज़न है, F S M S division. F S M S का मतलब है food safety management system division. उसके बाद जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिवीज़न है, उसके साथ में लीगल डिवीज़न। लीगल डिवीज़न में जो भी ऑफेंस वगैरह होंगे फूड को लेकर के, अगर कोई अपराध करता है, जो भी लीगल मैटर्स होंगे वो सारे इस डिवीज़न के अंदर में आएंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं जो governing structure of the FSSAI है वो क्या है। तो जैसा कि जो सबसे ऊपर में है वो फूड अथॉरिटी है, चेयरपर्सन फूड अथॉरिटी है। उसमें क्या है, उसमें एक तो चेयरपर्सन है, उसके बाद में 22 मेंबर हैं। अगर फूड अथॉरिटी की बात करें तो उसमें टोटल 23 मेंबर हैं, एक चेयरपर्सन है और बाईस मेंबर और हैं, यानी कि 23 होगा टोटल। फूड स्टैंडर्ड में आप देखेंगे इधर साइड में दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है इसको, एक फूड स्टैंडर्ड, एक कंप्लेंस एंड इंस्पेक्शन। उसके बाद आप देख पा रहे हैं साइंटिफिक कमिटी। साइंटिफिक कमिटी जो है उसमें क्या होगा, सब chairperson of the scientific panel होंगे, साइंटिफिक पैनल देखेंगे आगे क्या है। उसके बाद में 6 इंडिपेंडेंट मेंबर होंगे और 17 साइंटिफिक पैनल होंगे। उसके बाद में जो ये इंस्पेक्शन वाला है इसमें होगा Central Advisory Committee. ये डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स को लेकर के, यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है, आप टी लगा लीजिएगा। ये डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स को लेकर के क्या करेंगे, एक जो अथॉरिटी है उसको एडवाइस करेंगे चीज़ों को लेकर के। और जो स्टेट लेवल स्टीयरिंग कमेटी है इसके बारे में आगे देखेंगे। और ये डिस्ट्रिक्ट लेवल एडवाइजरी कमेटी है। आप समझ सकते हैं ये सेंट्रल हो गया, फिर ये स्टेट लेवल पे हो गया, एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। आप समझ सकते हैं कि हमारे यहाँ पे बेसिकली तीन चीज़ों में एक हायरार्की चली आती है, पहले सेंट्रल है, फिर स्टेट है, फिर डिस्ट्रिक्ट है। तो उसी हिसाब से जो एडवाइजरी कमेटी है वो एक सेंट्रल लेवल पे है, एक स्टेट लेवल पे है और एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है। आप ये थोड़ा सा मन में बना के चलिए, मोटा मोटा एक आइडिया याद रखने के लिए।
तो अभी आपने देखा हमने governing structure of the FSSAI के बारे में बात किया। तो इसका जो पूरा एक्सप्लेनेशन है वो हम आगे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ हमने जो फूड अथॉरिटी और ये साइंटिफिक कमेटी और ये सब देखा है साइंटिफिक पैनल के बारे में, इसके बारे में हम आगे एक्सप्लेनेशन देखेंगे और इन सब चीज़ों को भी एक्सप्लेन करेंगे। आगे लेक्चर दो चीज़ों में लगभग आपको मेजर दो पॉइंट देखने को मिलेंगे। एक हमें ये समझ में आएगा कि सेंट्रल में कैसे वर्क हो रहा है, कौन वर्क कर रहा है और स्टेट में कौन वर्क कर रहा है, स्टेट में हमारा कैसे इंप्लीमेंट हो रहा है FSSAI वहाँ पे। तो ये सब चीज़ें आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेंगी। तब तक के लिए मैं उम्मीद करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा आपको वीडियो कैसा लगा हो। इसके साथ ही साथ जो मैंने क्वेश्चंस बोले थे, पूछे थे स्टार्टिंग में, उनका आप आंसर जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए थैंक यू।